हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एपिसोड 9 की शुरुआत में मिस्टर रेन के यहाँ से जाने के बाद जियांग ड्रिंक करने लगती है। शो यहाँ से जा रहा होता है तो ये जियांग को यहाँ पर ड्रंक खड़ा हुआ देखता है। शो इसके पास जाता है तो जियांग इसको देखकर कहने लगती है कि मैं बहुत अनलकी हूँ कि मेरी यहाँ पर भी तुमसे मुलाकात हो गई है। शो जा रहा होता है लेकिन जियांग यहाँ पर गिरने लगती है। शो इसको पकड़ लेता है। शो जियांग से कह रहा होता है कि, कि सही से खड़े हो, लेकिन जियांग गिरे ही जा रही होती है। शो फिर इसको जियोन के पास ले गया होता है तो जियोन कहने लगता है कि आज जियांग का मूड अच्छा नहीं था इसलिए उसने कुछ ज्यादा ही ड्रिंक कर ली है। शो पूछने लगता है कि आप लोग किसके साथ डिनर कर रहे थे, तो जियोन इसको बताता है कि हम फ्री यूनिकॉर्न ग्रुप के कुछ पुराने एम्प्लॉय से डिनर करने के लिए आए थे। हम उनके साथ काम करना चाहते थे लेकिन उनमें से कोई भी नहीं माना। अब जियांग यूशन के साथ वापस जा रही होती है। यूशन इसको कहती है कि शू तुम्हें कभी भी फैक्ट्री इस्तेमाल नहीं करने देगा, तुम बहुत ज्यादा ड्रंक हो और अगर तुमने शू से कोई गलत बात कह दी है जो तेंगियो के बिजनेस को अफेक्ट करेगी तो ऐसा होने से सिर्फ तुम्हारे लिए ही चीजें मुश्किल हो जाएंगी। तुम्हें अपना ख्याल रखने की जरूरत है और तुम्हारा बाहर ड्रिंक करना बिल्कुल भी सेफ नहीं है। जियांग यूशन से कहती है कि जब तुम मुझसे इस तरह बात करती हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और कहने लगती है कि पहले मैं बहुत इमेच्योर थी इसलिए आप मुझे माफ कर दे। यूशन इसकी बात सुनकर इमोशनल हो जाती है और कहती है कि कोई बात नहीं। जियांग यूशन से कहती है कि मेरे डैड ने कहा था कि तुम बहुत काबिल भरोसा दोस्त हो। ये सुनकर तो यूशन रोने लगती है और कहती है कि बदकिस्मती से मैं रिटायर हो गई हूँ इसलिए मैं तुम्हारी और कोई मदद नहीं कर सकती। जियांग फैक्ट्री वापस आने के बाद बाहर बैठी होती है और ये कह रही होती है कि डैड किसी को भी यकीन नहीं है कि मैं तेंगियो की हालत को बदल सकती हूँ, क्या जो मैं करना चाह रही हूँ वाकई में फैंटेसी है। फिर कहने लगती है लेकिन मैं इस फैंटेसी को हकीकत में जरूर बदलूंगी। दूसरी तरफ घर पर आने के बाद शू को भी जियांग की फिक्र हो रही होती है। अगली सुबह जाओयंग और यंगजियांग जब उठते हैं तो इन दोनों को एक दूसरे की याद आ रही होती है। आज शू मिस्टर डो के साथ गेम खेल रहा होता है। मिस्टर डो शू से कहते हैं कि क्या तुम जिंगयांग के साथ काम करने का सोच रहे हो, तो शू कहता है कि एनिडा को समझ आ जाएगी कि हम दोनों अभी उनके लिए बेस्ट ऑप्शंस हैं। मिस्टर डो कहते हैं कि मैं अपने प्रॉफिट्स दूसरों के साथ शेयर नहीं करना चाहता लेकिन मुझे तुम्हारे प्रोफेशनलिज्म पर पूरा भरोसा है। अब गाओ यी मॉल में कुछ अरेंजमेंट्स देखने के लिए आया होता है। जियांग भी यहाँ पर आई होती है और इसकी नजर गाओ यी पर पड़ती है कि इतने में इसकी टक्कर किसी से हो जाती है और जब ये दोबारा वहाँ पर देखती है तो गाओ यी जा चुका होता है। इसके बाद शो ने सोंग को बुलाया होता है। शो सोंग को एक वीडियो दिखाते हुए कह रहा होता है कि तुम्हारी कंपनी के टॉप होस्ट नैन ने जाओयंग की पिक्चर्स ली और इन पिक्चर्स के साथ उसके बारे में रूमर्स फैला दिए। सोंग ये देखकर कहती है कि मुझे भी यकीन नहीं आ रहा कि तुम्हें मेरे ऑफिस की सीसीटीवी फुटेज मिल गई है। अब यहाँ पर शू को जियांग की कॉल आ रही होती है लेकिन ये इसकी कॉल कट कर देता है। सोंग कहती है कि मैं जाओयंग और नैन के रिलेशनशिप को फिक्स कर लूंगी लेकिन तुम्हारे ख्याल में नैन को क्या सजा मिलनी चाहिए। शू कहते है कि मैं तुम पे छोड़ता हूँ क्योंकि टीटी मीडिया में नैन से ज्यादा अच्छी किसी की परफॉर्मेंस नहीं है। सोंग कहने लगती है कि मुझे लगता है कि जो नैन ने रूमर्स फैलाए हैं वो सच है। शू कहने लगता है कि हम दोनों एक दूसरे को इतने अरसे से जानते हैं लेकिन अभी भी तुम मुझे नहीं जान पाई हो। सोंग कहती है कि अब मैं तुम्हें जानती हूँ, जब काम की बात आती है तो तुमसे ज्यादा अच्छा नहीं हो सकता कोई। ये कहकर सोंग यहाँ से चली जाती है। अब शू जियांग को कॉल करता है और उससे पूछता है कि क्या बात है। जियांग कहती है कि सी क्लब में मैंने तुम्हारे कपड़े गंदे कर दिए थे, इसलिए तुमसे सॉरी करने के लिए मैंने तुम्हारे लिए नए कपड़े खरीदे हैं। शू जियांग से कहते हैं कि मैं तुम्हें मैसेज करता हूँ कि हमें आज रात कब और कहाँ मिलना है। इसके बाद रात में ये लोग रेस्टोरेंट में आ जाते हैं। ऑर्डर करने के बाद जियांग शू से कहती है कि क्या इस रूमर की वजह से तुम्हारा मूड अच्छा नहीं है। शू कहते हैं कि तुम्हें ऐसी चीजें नहीं पूछनी चाहिए जिनसे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है, वैसे भी मैं अपना गुस्सा तुम पर नहीं निकालूंगा। जियांग हंस रही होती है तो शू कहते हैं कि तुम मुस्कुरा क्यों रही हो। जियांग कहती है कि लगता है कि इस रूमर की वजह से तुम्हारे काम को बहुत नुकसान पहुंचा है। शू कहते हैं कि तुम्हें इतना यकीन कैसा है, ये कोई पर्सनल मैटर भी तो हो सकता है। जियांग कहती है कि तुम जाओयंग की टाइप के नहीं हो और ना ही तुम ऐसे इंसान हो जिसको इस तरह के प्राइवेट स्कैंडल से कोई फर्क पड़े। शू कहते हैं कि तुम मुझे काफी अच्छे से जानती हो। जियांग कहती है कि ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे बहुत ही अजीब किस्म के इंटरेक्शंस हो चुके हैं। अब जियांग शू को गिफ्ट देती है। शू सूट देखने के बाद कहता है कि तुम्हें मेरे साइज का कैसे पता था। जियांग कहती है कि मैं फ्री यूनिकॉर्न में बड़ी हुई हूँ, कपड़ों के साइज का अंदाजा लगाने में मैं बहुत माहिर हूँ। शू कहने लगता है कि मैंने सोचा, तो जियांग इसकी बात काटते हुए कहने लगती है कि तुम्हें बिजनेस में मेरे प्रोफेशनलिज्म पर शक नहीं करना चाहिए, देखना मैं तेंग्यू को दोबारा से टॉप पर जरूर लेकर जाऊंगी। इतने में इनका डिनर आ जाता है तो शू कहता है कि तुम इसको ट्राई करो क्योंकि मैं आज काम के बारे में बिल्कुल बात नहीं करना चाहता। फिर जब ये दोनों वापस जा रहे होते हैं तो शू इसकी बाइक को देखकर कहता है कि तुमने अपनी बाइक कब चेंज की। जियांग कहती है कि मैंने चेंज नहीं की, ये चेंज की है। शू इसके साथ बैठ जाता है और इसे कहता है कि मुझे पार्किंग लॉट तक छोड़ दो। जियांग शू से पूछती कि तुम्हारी गाड़ी कहाँ पर है। शू इसको कहता है कि मैं सबवे से आया हूँ। जियांग कहती है कि मैं तुम्हारी टैक्सी मंगवा देती हूँ। ये जल्दी से अपना फोन निकाल लेती है तो शू उसका फोन पकड़ के कहता है कि इस वक्त टैक्सी मिलना बहुत मुश्किल है और मैं इंतजार नहीं करना चाहता। जियांग कहती है कि मैं तुम्हें अपने साथ नहीं लेकर जाऊंगी क्योंकि इससे पहले मैंने कभी किसी को राइड नहीं दी। शू कहता है कि हर चीज कभी ना कभी तो पहली दफा की जाती है। और अब शू और जियांग इस बाइक पर जा रहे होते हैं। जियांग कहने लगती है कि तुम्हारे जैसे एक टॉप इन्वेस्टर ने एक लड़की से बाइक पर लिफ्ट मांगी, क्या तुम्हें डर नहीं कि तुम्हारा मजाक उड़ाया जाएगा? शू कहते हैं कि तुम्हें ये सब नहीं कहना चाहिए क्योंकि आखिरी दफा जब तुम ड्रंक थे तुमने मुझे बहुत बातें सुनाई थी। अब जियांग शू को उसकी गाड़ी के पास छोड़ देती है। अब ये अपना हेलमेट पकड़ के जाने लगती है तो शू कहता है कि क्या तुम मुझे गुड बाय कहे बगैर ही चली जाओगी? तो जियांग फिर इसको गुड बाय कहती है और यहाँ से चली जाती है। घर पर आने के बाद शू जियांग के दिए हुए सूट को देख रहा होता है और ये इसको काफी पसंद आता है। जियांग ने शू के सूट पर इसके अल्फाबेट का बटन लगवाया होता है जिसको देखते हुए शू जियांग को थैंक्स के लिए मैसेज करता है तो कहता है कि क्या तुम अपने पिछले बॉस की भी इतनी केयर करती थी। जियांग को जब ये मैसेज मिलता है तो ये कहती है कि इससे पहले मेरा कभी कोई बॉस नहीं था। तो शू कहता है कि फिर मुझे तुम्हारा पहला बॉस बन के बहुत खुशी हुई। अब जियांग मास्टर सांग को देखते तो पूछने लगती है कि आप अभी तक काम कर रहे हैं। मास्टर सांग कहते हैं कि, कि क्या तुमने डुवेन हुआ को कॉल की थी? जियांग कहती है कि मैंने उन्हें कॉल की थी लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि वो अब तेंग्यू के शूज मजीद नहीं बेचेंगे। मास्टर सांग कहते हैं कि तीस साल पहले डू फैमिली इस इंडस्ट्री की सबसे बड़ी डिस्ट्रीब्यूटर थी। जियांग कहती है कि अगर ये लोग इतने अच्छे हैं तो इनको अभी भी इस इंडस्ट्री में टॉप डिस्ट्रीब्यूटर होना चाहिए था। मास्टर सांग कहते हैं कि हम भी तो टॉप ब्रांड हुआ करते थे और कहते हैं कि तुम डू वेन हुआ को दोबारा कॉल कर लेना। जाओयंग आज मैं सॉन्ग से पूछती है कि क्या आपको पता चला कि इसके पीछे कौन है? सॉन्ग कहती है कि आजकल खबरें सिर्फ 24 घंटे के लिए वायरल रहती हैं और लोग बहुत जल्दी उसके बारे में भूल जाते हैं। जाओइंग कहती है लेकिन मैं नहीं भूल सकती। सोंग कहती है कि मैंने इस पोस्ट और कमेंट्स को डिलीट करवा दिया है और वैसे भी अब तुम्हें नए प्लान पर फोकस करना चाहिए जो कंपनी ने तुम्हारे लिए बनाया है, क्योंकि हम तुम्हें टॉप लेवल पर जल्द से जल्द प्रमोट करना चाहते हैं। जाओइंग कहती है कि कंपनी इस मामले को ऐसे ही नजरअंदाज करके आगे बढ़ जाएगी। सोंग कहती है कि अगर तुम इस मसले से निकल नहीं पा रही हो तो मैं तुम्हें किसी और तरीके से कंपनसेट कर देती हूँ। जाओइंग कहती है कि अब चूंकि कंपनी ने अपना जवाब दे दिया है तो अब मुझे पता है कि आगे मुझे क्या करना है। ये कहकर जाओइंग यहाँ से चली जाती है। जाओइंग नैन के पास जाते हुए उसे कहती है कि तुम इस तरह की हरकतों से टॉप पोजीशन बरकरार नहीं रख पाओगे। ये उसके ऊपर पाउडर फेंक कर कहती है कि अगली बार इस तरह का कुछ हुआ तो मैं ये काम लाइव स्ट्रीम के दौरान करूंगी। ये कहकर जाओइंग यहाँ से चली जाती है और सॉन्ग ने भी ये सब कुछ देख लिया होता है। नैन को तो बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है और ये चिल्ला रहा होता है। आज जियांग एक पार्क में आती है तो यहाँ पर एक जुम्बा क्लास हो रही होती है और ये देखती है कि यहाँ पर सभी लोगों ने तेंगियो के शूज पहने हुए हैं और यहाँ पर एक औरत जिसका नाम सोंगजिया होता है वेंडुआ के पास आके कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ। जियांग ये सब कुछ देख रही होती है और उसको पता चलता है कि ये कोई जुम्बा क्लास नहीं थी बल्कि यहाँ पर डांस प्रैक्टिस हो रही थी। वेंडुआ का ग्रुप साइड में आ गया होता है और दूसरा ग्रुप यहाँ पर अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर देता है। डुवेन हुआ एक औरत से कह रहा होता है कि तुम्हारी आज की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, तो ये कहने लगती है कि इसमें तुम्हारा कसूर है क्योंकि तुमने अपनी पसंद से हम सबके लिए ये शूज खरीदे हैं। हर पेयर की कॉस्ट 30 यॉन है तो फिर इनकी क्वालिटी कैसे अच्छी हो सकती है और एक ही हफ्ते में मेरे पाँव सूज गए हैं। जियांग बहुत गौर से ये सब कुछ देख रही होती है। वेंडू हुआ इस औरत के शूज देखकर कहने लगता है कि मसला साइज का है, ये एक बहुत पुराना ब्रांड है इसलिए इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। और अब ये इस औरत को दूसरे शूज देते हुए कह रहा होता है कि मैंने सारी जिंदगी शूज बेचे हैं तो मैं देखकर ही बता सकता हूँ कि किसके पाँव का क्या साइज है। जियांग अब डुवेन हुआ के पीछे आती है। जियांग डुवेन हुआ से कहती है कि मैं तेंगियो से हूँ और आप हमारे पुराने डिस्ट्रीब्यूटर हैं, इसलिए गिफ्ट के तौर पर मैं आपके लिए कॉफी लाई हूँ। डुवेन हुआ इससे कॉफी ले लेता है और कहने लगता है कि जो शूज मेरे पास हैं उनको बेचने के बाद मैं तेंगियो के शूज दोबारा नहीं बेचूंगा। जियांग कहती है कि मैंने भी आपको देखा है, आप डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स को बढ़ाने में हमारी बहुत मदद कर सकते हैं। मेरे डैड भी कहा करते थे कि आप शूज बेचने में बहुत अच्छे हैं। वेंडुआ पूछता है कि तुम्हारे डैड कौन है, तो जियांग कहती है कि जियांग चीशंग। वेंडुआ कहता है कि तुम बिल्कुल अपने डैड की तरह हो, तुम ड्राफ्ट्स के बगैर ही कहानियां बनाना जानती हो। जियांग कहती है कि मैं सच कह रही हूँ। वेंडुआ कहता है कि मैंने और तुम्हारे डैड ने 10 साल पहले ही बात करना छोड़ दिया था। जियांग कहती है कि हम फिर से शुरुआत कर सकते हैं, अगर आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो आप मुझे किसी भी टाइम कॉल कर सकते हैं, मैं आपकी मदद करने के लिए अपना बेस्ट करूंगी। और अब जियांग वेंडुआ के स्पीकर्स लेकर जा रही होती है। जियांग इन स्पीकर्स को लेकर यंगजियान के पास आती है। वेंडुआ ने जियांग को इन स्पीकर्स को रिपेयर करने के लिए कहा होता है और इसके लिए एक लेमोजीन भी रेंट पर लेने के लिए कहा होता है। जियांग परेशान लग रही होती है तो यंगजियान कहता है कि क्या डुवेन हुआ इतना ही अच्छा है? जियांग कहती है कि अगर वो मेरे साथ काम करने के लिए तैयार हो गया तो मुझे इन्वेस्टर्स मिल जाएंगे। इसी मोमेंट पर एपिसोड 9 खत्म हो जाती है।